सब्सक्राइब दोस्तों मेरा नाम है अरपित और आज मैं आपको बताऊंगा साइलस मानर के एक 14 चेप्टर के बारे में तो दोस्तों आप देखते रहें ये वीडियो और इस वीडियो के एंड में आपको बताऊंगा कुछ इंपॉर्टेंट कोश्चन चोके एक्जाम में आते रहते हैं साइलस मानर के नौवल लिखी है जॉर्ज इलियट ने दोस्तों मैं पहले भी चेप्टर 1-13 के वीडियो बना चुका हूं और इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्चन में दे दिया है चेप्टर 13 में हमने पढ़ा था कि साइलस मानर एक बच्चे को लेकर डॉक्टर की तलाश में रेवलॉय में गुमता रहता है और वो उस प्लेस पे पहुंच जाता है जहां पर सभी लोग न्यू येर के फंक्शन के लिए गैधर हुए थे मतलब रेड हाउस पर पहुंच लेकिन डॉक्टर कहता है कि मॉली अब इस दुनिया में नहीं रही है फिर साइलस मानर उस बच्चे को किसी को देने से घबराता है क्योंकि वो सोचता है कि ये उसके लिए एक ब्लेसिंग है और गौटफ्रे भी अब आगे की जिंदगी नैंसी के साथ आराम से गुजार सक अब गाउं के सबी लोग साइलस मानर के घर हुई चोड़ी को भूल कर उस बच्चे के बारे में बात करते हैं और गाउं की महिलाओं की भी साइलस की प्रती एक सिंपती थी क्योंकि वो जानती है कि दो साइल के चोटे से बच्चे की केर करना कितना मुश्किल काम है मिसेस और भी साइलस की मदद करने के लिए मैंशा तयार रहती थी वो से एडवाइस करती रहती थी और वो अपने बच्चे एरॉन के कपड़े भी उस बेबी के लिए लिया आती है लेकिन साइलस उस बेबी के प्रती बहुत ज़्यादा पॉसेसिव था वो नहीं चाहता था कि को साइलस को जीने का एक परपस मिल जाता है जो कि अभी तक नहीं था इपी खुद तो खुश रहती थी और वो आसपास के सभी लोगों में भी खुशियां पहलाती थी नाइबरूट के सभी लोग भी इपी को प्यार करना चाहते थे और वो उससे बाते करना चाहते थे साइल साइलस मारनर को डाकनेल परी जिंदगी से एक बहुती ब्राइट लाइफ की तरफ गाइड कर रहा हो साइलस को जीने का एक नया जरिया मिल गया था तो दोस्तों इस चैप्टर में इतना ही अब मैं आपको बताऊंगा एक इंपोर्टेंट कोश्चन जो एक्जाम में आता रहता है तो कोश्चन है हाउ डिद दे लाइफ ऑफ साइलस मारनर चेंज विद एंट्री ऑफ दे चाइल इन इस कोटेज मतलब साइलस की जिंदगी कैसे बदल गई एक बच्ची के उसके कोटेज में आने से तो अभी तक साइलस अपने आसपास के लोगों से ज्यादा बात नहीं करता था लेकिन जब से एपी आई थी तब से नाइवरूट के लोगों का उसके घर में आना जना बढ़ गया था और वह उन लोगों से इंटरेक्शन भी करने लग गया था और ऐसा लग रहा था कि एपी एक एंजल की तरह उसे गाइड कर रही हो डाकनेस से suburbs में आपको उन्फ, और जहां आपको कोई भी सुझेशन भी सजिक्रिशन में दे दिया है आप मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजेगा तो कि इसना मुझे और भी वीडियोज बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता है सब्सक्राइब बटन के पास बने एक बैल आइकन को भी आप दबा दीजेगा ताकि मेरे चैनल के लेटेस्ट अपडेट्स आपसे मिस नहों तो दोस्तो धन्यवाद जय हिन जय भारत